Quick IAS, compose your dream.
Hello दोस्तों, Quickias में आपका स्वागत है। हमारे चैनल द्वारा लगातार ghatna chakra general science के बायो के क्वेश्चन कराए जा रहे हैं। ये पार्ट थर्ड है। ये bpsc 70 bpsc का जो पेपर होने वाला है 30 सितंबर को, और uppcs का जो पेपर अक्टूबर में होगा उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और general Science के सारे टॉपिक के क्वेश्चन मैं करा दूंगा, इसी तरह के ghatna chakra के सारे क्वेश्चन मैं करा दूंगा सारे सब्जेक्ट के, तो आपको प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी। कहीं कोई डाउट होता है तो कमेंट करके पूछेगा, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। हम लोग शुरू करते हैं सीधे क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, निम्न पर विचार कीजिए। पहला ऑप्शन है, यह मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। ये किसके बारे में बात हो रही है, जो ऑप्शन यहाँ दिया गया है इसके बारे में किसी एक में। तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि तो आपको पता है कि यकृत है, लीवर है। मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है ये बताना है। इसका रस एक विशेष प्रकार की कोशिकाओं से स्रावित होता है तथा क्षारीय होता है और इसके रस को पूर्ण पाचक रस कहा जाता है। तो ये गुण किसकी विशेषता को बता रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, अग्नाशय की विशेषता को बताया जा रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा। यह मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है, ये याद रखना है। ये पूर्ण पाचक रस यहाँ से निकलता है, ये चीज़ आपको अच्छे से याद रखना है। ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट आपका, शरीर के किस भाग में पित्त का निर्माण होता है? तो शरीर के किस भाग में पित्त का निर्माण होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका जो है ए हो जाएगा, यकृत में, लीवर में ही पित्त का निर्माण होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आहार मानव शरीर में नए ऊतकों की वृद्धि के लिए पोषक तत्व का प्रदान करता है? तो नए ऊतक मतलब हो गया कि नए टिश्यू। ऊतक किसे कहते हैं? कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहते हैं। तो नए टिश्यू का निर्माण किसके द्वारा होता है? पनीर से होता है। जब हम पनीर खाते हैं तो हमें प्रोटीन ज़्यादा मिलता है और उसी से जो है नए ऊतकों का निर्माण होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर सी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पूछा जा रहा है कौन सा मानव आहार, तो प्रोटीन नामक जो प्रोटीन किसे मिलता है, तो पनीर से। तो पनीर नामक आहार से जो है नए ऊतकों का निर्माण बहुत तेजी से होता है। ठीक है, प्रजैविकों प्रोबायोटिक्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही कथन की पहचान कीजिए। इसमें पहला ऑप्शन है प्रजैविक जीवाणु और इष्ट दोनों के बने होते हैं, ये बिल्कुल सही है। प्रजैविकों में खीर जो मतलब जीव खाए जाने वाले खाद्य में होते हैं, किंतु वे नैसर्गिक जो है रूप से हमारी आहार नली में नहीं पाए जाते हैं, बिल्कुल गलत है, वो पाए जाते हैं। प्रजैविक दुग्ध शर्कराओं के पाचन में सहायक होते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, 1 और 3 दोनों सही है, जबकि दूसरा नंबर गलत है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूट्रास्यूटिकल्स उत्पाद जिनमें होते हैं, तो किसमें पाए जाते हैं? तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा आपका डी, पोषक और औषधि प्रभाव में पाए जाते हैं। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा आपका डी, ठीक है। नेक्स्ट आपका विटामिन्स क्या होते हैं? जो हमारे विटामिन्स होते हैं वो क्या होते हैं, एक शब्द में पूछा जाए तो ये जैविक यौगिक होते हैं, ठीक है, या अजैविक नहीं होते हैं, ये जैविक यौगिक होते हैं। जितने विटामिन्स होते हैं वो जैविक यौगिक होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में से यौगिकों के किस समूह को सहायक आहार कारक कहा जाता है? तो ये विटामिन्स को कहते हैं। विटामिन्स को हम क्या कहते हैं? सहायक आहार कारक कहते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, ठीक है। नेक्स्ट है आपका अधिकांश विटामिन्स मानव शरीर में संश्लेषित नहीं किए जाते हैं, ये बिल्कुल सही है। तो इसका जो है और ए सही हो जाएगा। दूसरा है मानव अंग केवल अनिवार्य सूक्ष्म पोषकों का ही संश्लेषण करते हैं, ऐसा नहीं होता है। तो आर गलत हो जाएगा, ए सही हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, ए सही है और आर गलत है, ठीक है। नेक्स्ट कथन कारण क्वेश्चन दूसरा दिया गया है, लिखा है मानव शरीर अपने लिए सभी प्रोटीनों का संश्लेषण कर लेता है, ठीक है, ऐसा नहीं होता है। सभी प्रोटीनों का संश्लेषण हमारा शरीर नहीं करता है, बहुत सारे प्रोटीन हमें बाहर से लेने पड़ते हैं। दूसरा है दूसरा है शरीर के उचित विकास के लिए विटामिन्स अनिवार्य होते हैं, तो ये आपका सही हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ए गलत है और आर सही है। तो इस तरह के क्वेश्चन भी कथन कारण के हमेशा पूछे जाते हैं, एक दो क्वेश्चन हमेशा होते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट आपका विटामिनों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? विटामिन के बारे में इनमें कौन सा कथन सही नहीं है, ये पूछा गया है। पहला है जो है आपका कुछ विटामिन जो आते हैं सूक्ष्म जीवों द्वारा संश्लेषित किए जाते हैं, बिल्कुल सही है। कुछ विटामिन हार्मोन की तरह काम करते हैं, बिल्कुल सही, जैसे डी, विटामिन डी हार्मोन की तरह काम करता है। कुछ विटामिन शरीर में जमा होते हैं यकृत में, जैसे विटामिन ए यकृत में पाया जाता है, वे भी बिल्कुल सही है। विटामिन के जल में घुलनशील होता है, बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो जल में घुलनशील विटामिन केवल बी और सी होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, क्योंकि यहाँ असत्य पूछा गया है, कौन सा सही नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका जीवधारियों को कम से कम 27 तत्वों की आवश्यकता होती है। जो जीवधारी होते हैं उनमें कम से कम 27 तत्व की आवश्यकता होती है, तभी उनका शरीर का निर्माण होता है, विकास होता है। जिनमें से 15 धातुएं हैं, इनमें से जो प्रमुख मात्रा में आवश्यक होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं? तो मानव शरीर के लिए पंद्रह सत्ताईस तत्व होते हैं, जिनमें 15 धातुएं भी होती हैं। तो सबसे ज़्यादा जरूरी क्या है मानव शरीर के लिए? तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा आपका सी, पोटेशियम, सोडियम, मैग्नीशियम और कैल्शियम, ये सबसे ज़्यादा जरूरी है मानव शरीर के लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका जो है सी।
नेक्स्ट है आपका, सेब का हृदय रोगियों के लिए विशेष महत्व है क्योंकि वह बड़े स्रोत किसके होते हैं? तो सेब में क्या पाया जाता है? तो केवल पोटेशियम पाया जाता है। तो केवल पोटेशियम पाया जाता है किसमें? सेब। और सेब जो है हृदय रोगियों के लिए बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कहा जाता है कि जो हृदय रोगी होते हैं उनको सेब खाना चाहिए क्योंकि उसमें पोटेशियम होता है और हृदय रोगियों के लिए ये बहुत लाभदायक होता है। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा आपका डी, इसमें केवल पोटेशियम पाया जाता है, हृदय रोगियों के लिए बहुत ही आवश्यक होता है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, मानव तंत्र में प्रति ऑक्सीकारकों का कार्य क्या है? तो मानव तंत्र में प्रति ऑक्सीकारकों का मुख्य काम क्या होता है? तो ये आपका पहला ऑप्शन है, या विटामिन संश्लेषण को बढ़ाते हैं, गलत हो जाएगा। या कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा के अत्यधिक ऑक्सीकरण को रोकते हैं, गलत हो जाएगा, कोई मतलब नहीं है। या मुक्त मूलकों को प्रभाव से कोशिकाओं को बचाते हैं, यही उसका आंसर हो जाएगा सी। तो ये जो है क्या करते हैं, कोशिकाओं को बचाते हैं बाहरी प्रभाव से, जिससे वो क्षति ना होने पाए कोशिकाओं की। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट आपका, किसके अवशोषण में विटामिन सी मदद करता है? ठीक है, जो विटामिन सी हमें खट्टे फलों से मिलता है वो किसके अवशोषण में मदद करता है? ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। लौह के जो लौह तत्व होते हैं उनके संश्लेषण के लिए विटामिन सी बहुत महत्वपूर्ण है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? इसमें कौन सा ऐसा एक युग्म है जो सही सुमेलित नहीं है? जैसे आपका जो है नियासिन पेलाग्रा रोग होता है, बिल्कुल सही है। थायमीन से बेरी बेरी रोग होता है, बिल्कुल सही है। विटामिन डी से सूखा रोग होता है, बिल्कुल सही है। विटामिन के से अंधापन नहीं होता, इससे जो है रक्त, रक्त अल्पता हो जाता है, तो ये आपका गलत हो जाएगा, थक्के नहीं बनते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर डी। ठीक है, नेक्स्ट आपका, मानव शरीर में विटामिन ए संचित कहाँ रहता है? तो हमारे शरीर में विटामिन ए जो है कहाँ संचित होता है? लीवर में। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। तो लीवर बहुत महत्वपूर्ण है, लीवर में विटामिन ए भी होता है, प्रोटीन भी होता है, पित्त का निर्माण भी होता है। तो विटामिन जो है कई चीज़ों के लिए यकृत बहुत जरूरी है, लीवर बहुत जरूरी है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर ए हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित में से किसका निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता है? ऐसा क्या होता है जिसका निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता है? तो विटामिन ए, विटामिन ए का निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता है। ठीक है, ये हमारे जो है हमें बाहर से लेना पड़ता है, तो ये हमारे शरीर में विटामिन ए का निर्माण नहीं होता है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, समान दृष्टि के लिए निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन आवश्यक होता है? समान दृष्टि के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक होता है, ये सबको पता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका रेटिनॉल। रेटिनॉल जो है विटामिन जो है बहुत ज़रूरी है, रासायनिक नाम है ये, और ये जो है हमारी आंखों की दृष्टि को बढ़ाने का काम करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर डी।
नेक्स्ट आपका, यदि कोई व्यक्ति, कथन कारण क्वेश्चन है, लिखा है यदि कोई व्यक्ति जो है हरी सब्जियां खाना बंद कर दे तो उसे रतौंधी हो जाएगी, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि हरी सब्जी को अगर खाना बंद कर दे तो उसे रतौंधी हो जाएगी, ठीक है, गलत हो जाएगा। इसमें विटामिन ए की कमी हो जाएगी, तो विटामिन ए की कमी से तो रतौंधी हो जाएगी, ये तो बिल्कुल सही है, लेकिन ऑप्शन दूसरा पहला कथन गलत हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ए गलत है और आर सही है, ठीक है। नेक्स्ट आपका साइनोकोबालामिन बिटा किसका रासायनिक नाम है ये पूछा गया है, तो ये आपका है vitamin B twelve. Vitamin B twelve का नाम क्या है, तो साइनोकोबालामिन है, इसमें कोबाल्ट पाया जाता है, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ये आपका डी। नेक्स्ट आपका, एक मनुष्य को बेरी बेरी, सूखा रोग और स्कर्वी की बीमारी है, यदि वह नहीं लेता है क्या चीज़, इसमें तीन चार ऑप्शन में से क्या नहीं लेता है, कौन सा विटामिन नहीं लेता है जिससे होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी। विटामिन बी वन से बेरी बेरी, डी से सूखा रोग और सी से आपका स्कर्वी रोग हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका जो है बी, ठीक है। नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, ठीक है, और सही कथन की पहचान कीजिए। एक तरफ विटामिन दिया है, एक तरफ लिखा है इसकी हीनता से होने वाला रोग, विटामिन की कमी से होने वाला रोग पूछा गया है और कौन सा इसमें सही सुमेलित है ये पूछा गया है, ठीक है। पहला है विटामिन सी से स्कर्वी रोग, बिल्कुल सही है। विटामिन डी से रिकेट्स रोग बिल्कुल सही है, बच्चों में होता है। विटामिन ई से रात की अंधता, मतलब कि जो आपका ये क्या कहते हैं रतौंधी नहीं होती है, ठीक है। इससे जो है मानव के जो है जननांग कमजोर हो जाते हैं विटामिन ई की कमी से, तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा एक और दो, अर्थात इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, केवल एक और दो, ठीक है। तो इस तरह के विटामिन से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसको अच्छे से याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन और उसकी कमी वाला रोग सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो कैल्सीफेरॉल से अस्थि रुग्णता होता है, बिल्कुल सही है। जो है नियासिन से पेलाग्रा रोग होता है, बिल्कुल सही है। कोबालामिन से जो है रक्तअल्पता होता है, बिल्कुल सही है। और जो है आपका डी नंबर है, राइबोफ्लेविन से बेरी बेरी रोग नहीं होता है। तो जो राइबोफ्लेविन होता है इससे कौन सा रोग होता है, तो ये होता है आपका किलोसिस नामक रोग होता है, और ये विटामिन जो है बी टू का रासायनिक नाम है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी। नेक्स्ट आपका प्रोटीन एवं वसा दोनों की प्रचुरता है, तो प्रोटीन और वसा दोनों किस में पाया जाता है, किस जो है भोज्य पदार्थ पाया जाता है, तो मूंगफली में। तो मूंगफली में वसा भी पाया जाता है और प्रोटीन भी पाया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी।
नेक्स्ट है आपका, नाइट्रोजन एक आवश्यक अवयव नहीं है, मतलब नाइट्रोजन इसमें किसमें के लिए आवश्यक नहीं है, तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट के लिए नाइट्रोजन आवश्यक नहीं है, जबकि क्लोरोफिल के लिए, आरएनए के लिए और डीएनए के लिए नाइट्रोजन बहुत आवश्यक होता है, लेकिन कार्बोहाइड्रेट के लिए आवश्यक नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी। नेक्स्ट है आपका, हमारे शरीर में अम्लीयता और क्षारीयता के बीच जो तत्व संतुलन बनाए रखता है वह क्या होता है? तो याद रखना ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसका जो आंसर है वो हो जाएगा आपका फास्फोरस। फास्फोरस ही जो है अम्लता और क्षारीयता के बीच में संतुलन बनाए रखता है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित खनिजों पर विचार कीजिए और उपयुक्त खनिजों में से मानव शरीर में पेशियों के संकुचन के लिए किसकी आवश्यकता होती है? तो मानव शरीर की पेशियों के संकुचन के लिए किस तत्व की आवश्यकता ज़्यादा होती है? तो इसका जो आंसर है, पहला है आपका कैल्शियम बिल्कुल सही, लौह तत्व बिल्कुल सही और सोडियम बिल्कुल सही, तीनों की आवश्यकता होती है पेशियों के लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, एक दो और तीन सब सही है, ठीक है। नेक्स्ट आपका, दूध किस बैक्टीरिया के कारण खराब हो जाता है? जिसे दूध अगर हम गर्मा के नहीं रखते हैं, कुछ देर के लिए रख देते हैं, तो उसमें कौन सा बैक्टीरिया जो, जो है दूध को खराब कर देता है, जिसे दूध फट जाता है, तो उसका नाम है लैक्टोबैसिलस। लैक्टोबैसिलस के द्वारा ही जो है दूध के जो है बैक्टीरिया होता है, दूध खराब हो जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, ठीक है। इसे दूध को बहुत देर तक खुला नहीं रखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, दूध का दही में परिवर्तन किसके द्वारा होता है? तो दूध का दही में परिवर्तन जो है किसके द्वारा होता है? तो ये बैक्टीरिया के द्वारा होता है और उस बैक्टीरिया का नाम क्या है, यहाँ ऊपर दिया है, इसका नाम है लैक्टोबैसिलस। इसी द्वारा दूध जो है दही में बदल जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका, दूध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन है? इसे अगर हम दूध पीते हैं तो कौन सा प्रोटीन है जो दूध को पचा देता है हमारे शरीर में? ये आपका रेनिन। रेनिन नामक जो है जो एंजाइम होता है जो हम जो हमारे शरीर में दूध को पचाने वाला काम करता है, तो उसका नाम है आपका रेनिन। इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट आपका, केसीन दूध होता है। केसीन दूध क्या होता है? तो ये आपका होता है प्रोटीन। तो याद रखना जो केसीन होता है एक प्रोटीन होता है जो दूध में पाया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट आपका, दूध का सफ़ेद रंग निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण होता है? जो दूध होता है उसका सफ़ेद रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है, ये भी पूछा जा सकता है, क्वेश्चन पूछा भी गया है। तो कैसीन, कैसीन नामक प्रोटीन दूध में पाया जाता है, इसी के कारण दूध का जो रंग है वो सफ़ेद हो जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में ऊतकों टिश्यू का निर्माण होता है किससे? प्रोटीन से होता है। और प्रोटीन किससे मिलता है? पनीर के खाने से। ये क्वेश्चन मैंने डिस्कशन पहले भी किया था, ठीक है। तो हमारे शरीर में जो नए टिश्यू का निर्माण होता है वो प्रोटीन से होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है।
नेक्स्ट आपका, मानव शरीर की धीमी वृद्धि निम्न में से किस कमी के कारण होती है? बहुत से लोगों ऐसे होते हैं इनके मानव शरीर में वृद्धि बहुत धीमे गति से होती है, लंबाई बहुत धीमे गति से बढ़ती है, तो उसका जो आंसर है वो हो जाएगा आपका प्रोटीन। तो प्रोटीन की कमी के कारण ही शरीर की जो वृद्धि होती है बहुत धीमे गति से होती है। नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित में से कौन से तत्व सभी प्रोटीनों में विद्यमान होता है? ऐसा कौन सा तत्व इसमें होता है जो सभी प्रकार के प्रोटीन में विद्यमान होता है? और सही उत्तर यहाँ पर आपको देना है। पहला आपका कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। चार ऑप्शन दिए गए और ये चारों ऑप्शन सही हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी। चारों ऑप्शन जो है महत्वपूर्ण है और सभी प्रोटीन के लिए जरूरी होते हैं और सभी प्रोटीनों में ये विद्यमान होते हैं, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका तरुण। तरुण मतलब होता है बच्चे, वयस्क और वृद्ध व्यक्तियों में प्रोटीन की आवश्यकता कैसे होती है, तो इसका बहुत जो है जरूरी है, मतलब व्यवहारिक क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। वृद्धों में प्रोटीन की आवश्यकता उच्चतर स्तर पे होती है और जो बच्चे होते हैं उनमें न्यूनतम स्तर की होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। तो वृद्धों के लिए प्रोटीन बहुत जरूरी है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट आपका, दूध पिलाने वाली माँ को प्रतिदिन आहार में कितने ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है? ठीक है, ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये इस, इस पे जो है संयुक्त राष्ट्र संघ ने भी काफ़ी चर्चा किया था, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, 70 ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता दूध पिलाने वाली माँ को होना चाहिए, ठीक है, मिलना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, माँ का दूध नवजात को लगभग संपूर्ण आहार प्रदान करता है, किंतु इनमें निम्नलिखित में से एक अभाव किसका होता है? जो माँ का दूध होता है जो बच्चों को पिलाया जाता है उनमें लगभग संपूर्ण आहार पाया जाता है, लेकिन फिर भी उसमें किसी चीज़ का अभाव होता है, वही चीज़ यहाँ पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, उसमें लौह तत्व की कमी होती है, ये बात याद रखना, इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। नेक्स्ट आपका, दूध में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट के अतिरिक्त पोषकदायक तत्व अन्य तत्वों में समृद्ध क्या होता है? तो याद रखना, दूध में प्रोटीन और कार्बो कार्बोहाइड्रेट के अलावा और क्या जो है पाया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, कैल्शियम और पोटेशियम भी पाया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट आपका, स्टार्च और सेलुलोज के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और इनमें से कौन सा सही नहीं है, ये पूछा गया है, ठीक है। दोनों का वनस्पतिक उद्भव उद्भव होता है, बिल्कुल सही। दोनों बहुलक होते हैं, बिल्कुल सही। आयोडीन के साथ दोनों रंग प्रदान करते हैं, बिल्कुल गलत हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है। नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित में से किस किससे कुपोषण होता है? ठीक है, कुपोषण मतलब होता है कि शरीर बहुत कमजोर हो जाए और सही उत्तर का चयन करना है, तो किससे कुपोषण होता है? तो पहला है आपका है आप जो है अतिपोषण। अगर किसी को ज़्यादा प्रोटीन दे दिया जाए, ज़्यादा पोषण दे दिया जाए तो बहुत मोटा हो जाएगा, उसे भी कुपोषण कहेंगे। अल्प पोषण इससे भी होता है और असंतुलित पोषण से, तो तीनों स्थिति में कुपोषण हो सकता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, ठीक है। नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन की पहचान कीजिए, ठीक है।
पहला है, मानव भोजन में वसा अम्लों का एक भाग होना चाहिए, ये बिल्कुल सही है। सामान्य भोजन में 75 ग्राम वसा होनी चाहिए, ये भी बिल्कुल सही है। मानव शरीर कोशिकाएं किसी भी प्रकार के वसा अम्लों का संश्लेषण नहीं कर सकती हैं, कर सकती हैं, कुछ का करती हैं कुछ का नहीं करती हैं, तो गलत हो जाएगा। आवश्यक वसा अम्लों की अनुपस्थिति से न्यूनता रोग उत्पन्न होता है, यह भी बिल्कुल सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। एक, दो और चार सही है, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है आपका अलसी। अलसी जो है एक जो है जिसे तेल निकलता है, तो अलसी किसका प्रचुर स्रोत होता है? तो अलसी लोग अक्सर खाते भी हैं। तो अलसी में क्या पाया जाता है? तो ओमेगा थ्री वसीय अम्ल पाया जाता है। इससे जो है बाल काले होते हैं, बाल झड़ते नहीं हैं। ठीक है, तो अलसी पाया जाता है किसमें? जो अलसी में क्या पाया जाता है? तो ओमेगा थ्री पाया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी। और मछली में भी ओमेगा थ्री पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। लिखा है हमारे शरीर में त्वचा तल के नीचे विद्यमान वसा निम्नलिखित के विरुद्ध अवरोधक का काम करती है। जब हमारे शरीर में जो वसा होती है वो क्या काम करती है, ये पूछा गया है। तो याद रखना ये शरीर की ऊष्मा का क्षय नहीं होने देती है, ये याद रखना। शरीर में जो है ऊष्मा बनी रहती है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। ठीक है, इसलिए जो मोटे लोग होते हैं उनको जल्दी थकान महसूस हो जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा आहार संपूर्ण मनुष्य के शरीर को अधिकतम ऊर्जा प्रदान करता है? इनमें ऐसा कौन सा आहार है जो मनुष्य को सबसे अधिक ऊर्जा प्रदान करता है? यह बहुत व्यवहारिक क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन। ये तीन चीज जो होती है जो मानव शरीर में सबसे अधिक ऊर्जा प्रदान करती है। नेक्स्ट आपका कोलेस्ट्रॉल है। कोलेस्ट्रॉल क्या होता है? तो याद रखना ये आपका जंतु वसा में उपस्थित वसीय अल्कोहल होता है। ठीक है, यही कोलेस्ट्रॉल होता है और इससे जो है कई तरह की बीमारी हो जाती है, हृदय रोग हो जाता है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, खून का संचार भी रुक जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आपका कोलेस्ट्रॉल का असामान्य स्तर संबंधित होता है किससे? तो कोलेस्ट्रॉल का असामान्य स्तर किससे संबंधित होता है? तो धमनियों का कठोर हो जाना। जो धमनियां हो जाती हैं वो कठोर हो जाती हैं, उनकी जो है उनमें वसा जम जम जाता है, कोलेस्ट्रॉल जम जाता है, तो उससे रक्त का संचार सही से नहीं हो पाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। तो धमनियां कठोर हो जाती हैं और धमनियों और शिराओं के द्वारा ही खून का संचार भी होता है, ये भी याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्राइग्लिसराइड क्या होता है? ठीक है, एक तरह का ये वसा होता है, इस वसा को है ट्राइग्लिसराइड कहते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट आपका कौन सा वनस्पति तेल हृदय रोगियों के लिए उपयुक्त होता है? ऐसा कौन सा वनस्पति तेल होता है जिससे हृदय रोगियों के लिए बहुत उपयुक्त है और उससे जो है उनको काफ़ी लाभ लाभ होता है? तो सूरजमुखी के तेल। तो सूरजमुखी के तेल से जो है हृदय रोगियों के लिए बहुत लाभ होता है। डॉक्टर अक्सर कहते भी हैं यही तेल खाना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए।
और नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिकित्सक परामर्श देते हैं, मतलब डॉक्टर परामर्श देते हैं कि हमें अपना भोजन वनस्पति घी की अपेक्षा तेल में बनाना चाहिए, क्योंकि, क्योंकि तेल में असंतुलित वसाएं होती हैं जो खतरनाक नहीं होती हैं, जो जो है जीवन के लिए बहुत उपयोगी होती हैं और इससे जो है फैट शरीर में नहीं जमता है। तो डॉक्टर अक्सर सलाह इसीलिए देते हैं कि हमें अतृप्त वसाएं जो है खाना चाहिए तेल को, ना कि हमें वनस्पति घी का उपयोग करना चाहिए। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। तो ये 50 क्वेश्चन फिर मैंने आपको करा दिया है। इसी तरह की वीडियो आपको लगातार मिलती रहेगी और सारे घटना चक्र हम क्वेश्चन लगातार आपको कराते रहेंगे, प्रैक्टिस कराते रहेंगे, जिससे आपकी तैयारी अच्छे से हो सके। कहीं कोई डाउट होता है तो कमेंट करके पूछिएगा। Okay, thank you.